हाय गाइस, Baghwani. फ्रेंड्स, Baghwani एक ऐसा शौक़ है जो मोस्टली लोगों को होता है और सभी अपने घर में छोटे छोटे प्लांट्स लगाना तो पसंद करते ही हैं। नमस्कार दोस्तों, मैं Adi Shree आप सभी का स्वागत करती हूं आपके अपने YouTube channel Aaru Angel vlogs में। गाइज, आज की इस वीडियो में हम बात करने वाले हैं ऐसे शुभ पौधों की जो हमारे घर में होने ही चाहिए, चाहे आप Baghwani का शौक़ रखते हो या ना रखते हो। ये कुछ पौधे ऐसे हैं जो सभी के घरों में जिन्हें होना ज़रूरी है। तो आइए शुरू करते हैं आज की वीडियो। वीडियो को कंप्लीट देखिएगा, बिल्कुल भी स्किप मत कीजिएगा। इसी सीरीज में हमारा पहला पौधा है ये तुलसी का पौधा। तुलसी का पौधा गाइस सभी के घरों में होना वह जरूरी होता है, बेहद ही शुभ पौधा होता है।
गाइज़
इसी सीरीज में हमारा नेक्स्ट पौधा है नंबर दो, अपराजिता का पौधा। अपराजिता बेहद ही शुभ पौधा होता है, घर में जितनी भी नकारात्मक ऊर्जा होती है उन सभी को दूर करता है, पॉजिटिविटी लाता है, सकारात्मकता लाता है। इसको हमें एंट्रेंस पर लगाना चाहिए। आप इसको गमले में लगा सकते हैं, ज़मीन में लगा सकते हैं। बेहद ही शुभ पौधा होता है। इस पर नीले और सफ़ेद दो रंग के फूल आते हैं। ये सफ़ेद कलर का भी होता है और नीले रंग का भी होता है गाइस। तो इसका दूसरा नाम होता है विष्णुकांता और ये सभी गॉड को बेहद ही प्रिय होता है, चाहे वो शिव जी हो, दुर्गा माँ हो, सभी को बेहद ही प्रिय पौधा होता है गाइस। तो इसे आप अपने घर में ज़रूर लगाइएगा गाइस। तीसरा पौधा है हमारा ये मनी प्लांट का पौधा। ये भी बेहद ही शुभ पौधा होता है गाइस। ग्रीनरी देता है हमेशा, बारह महीने हरा भरा रहता है। बेहद ही अच्छा और शुभ माना जाने वाला ये पौधा है। तो इस पौधे को भी हमें अपने घर में ज़रूर लगाना चाहिए। बेहद ही शुभ फल देने वाले ये पौधे होते हैं गाइस, जो इस तरह के प्लांट्स होते हैं। तो नंबर तीन पे है हमारा ये मनी प्लांट और आप देख सकते हैं मैंने इसको लगाया हुआ है, तो अब ये स्टार्टिंग है इसकी। वो बेबी प्लांट है, बहुत ही सुंदर लग रहा है, हमेशा ग्रीनरी देने वाला प्लांट ये है गाइस। नंबर चार है गाइस एलोवेरा। आप सभी जानते ही होंगे एलोवेरा का पौधा वैसे तो ये एक औषधीय पौधा होता है, लेकिन ये एक शुभ पौधा भी माना जाता है। वास्तु के हिसाब से आपके घर में एलोवेरा का भी प्लांट होना चाहिए, चाहे आप गार्डनर हो या ना हो। तो एलोवेरा का प्लांट भी हमारे घर में होना ज़रूरी है। एक औषधीय पौधा होता है, आप इसको आपके हेल्थ के लिए, स्किन के लिए, आपके हेयर के लिए बेहद ही अच्छा प्लांट है, हेल्दी प्लांट है। तो ये भी हमारे घर में ज़रूरी होना चाहिए गाइस। नेक्स्ट है गाइस हमारा ये समी का पौधा। समी का पौधा भी मोस्टली सभी के घरों में मिल जाता है गाइस। ये एक ऐसा प्लांट है जिसको घर में लगाने से शनि, जो शनि देवता के दोष होते हैं वो दूर होते हैं। और शनिवार के दिन यदि आप शमी के पौधे के नीचे देसी तेल का दिया जलाते हैं तो बहुत ही शुभ माना जाता है गाइस। तो इसी मैं रिकमेंड करूँगी। नेक्स्ट आता है हमारा ये हरसिंगार का पौधा, जिसे हम परिजात भी बोलते हैं। बेहद ही अच्छी इसकी खुशबू होती है गाइस। शाम के समय में बेहद ही खूबसूरत ये पौधा होता है और बहुत ही अच्छी इसकी खुशबू आती है। हरसिंगार का पौधा ये भी देवताओं को बहुत प्रिय होता है, बहुत ही शुभ पौधा होता है, औषधीय पौधा भी ये होता है।
बहुत सी औषधि इस पौधे से बनती है। तो ये भी एक बेहद ही अच्छा पौधा होता है, ये भी हम सभी के घरों में होना बेहद ज़रूरी है गाइस। नेक्स्ट हम देखते हैं गाइस, ये है हमारा जेड का प्लांट। इसे हम जेड प्लांट भी बोलते हैं। ये भी एक शुभ पौधा होता है गाइस। इसे हमें एंट्रेंस पर लगाना चाहिए। और दूसरा एक शोपीस भी होता है, आप इससे नए नए इसमें डिजाइन टोपियारी बना सकते हैं, इसकी कोई भी शेप आप इसको दे सकते हैं। ये फ्लेक्सिबल होता है और इसको मनी प्लांट के रूप में यूज़ किया जाता है। घर में जितना ये हरा भरा होता है उतनी घर में सुख शांति आती है गाइस। तो ये जो जड़ का प्लांट है ये भी हमारे घरों में होना चाहिए, बेहद ही अच्छा पौधा माना जाता है हमारे घरों के लिए गाइस। नेक्स्ट है गाइस हमारा ये सदाबहार का पौधा। ये मेरे पास सफ़ेद सदाबहार है, गुलाबी कलर में भी होता है और हाइब्रिड में तो इसके आपको ढेरों रंग मिल जाएंगे गाइस। तो सदाबहार का पौधा ये भी देवताओं को बहुत प्रिय होता है, ये भी हमारे घर में होना बेहद ही ज़रूरी है, बहुत ही शुभ पौधा होता है गाइस ये सदाबहार का पौधा। तो आज की वीडियो आपको यदि पसंद आए तो प्लीज़ इस वीडियो को लाइक ज़रूर कीजिएगा। मेरे चैनल पर आप पहली बार आए हैं तो चैनल को ज़रूर सब्सक्राइब कीजिएगा, फैमिली और फ्रेंड्स के साथ भी इसको शेयर कीजिएगा। Thank you, thanks for watching.